लीजी हाजिर हूँ हर सुबा हर शाम की तरह लेकर के देश दुनिया की तमाम खबरे नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारी चैनल पर तो हमारी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे ताकि आप कोई भी खबर कभी भी मिस ना करें आज की इस वीडियो में जानेंगे कोरोना वाइरस का देश में तांडग, कितने लोग हुए पेड़ित और कितनों की अब तक मौत दिल्ली यूपी और हर्याना में अगले कुछ घंडों में आंधी और बारिश का अनुमार 110 रुपे महंगा हुआ LPG रसोई गैस सिलेंडर नई कीमते एक जून से लागू एक राष्ट्र एक राशनकार योजनाब 20 राज्यों में अब एक कार्ड से राशन मिलेगा इन राज्यों में एक जून से बढ़ गए पेट्रोल डीजल के दाम जानिये कितने अधिक देनी होगी केमत एक जून से 887 राशन दुकानों से होगा राशन वित्रन मिलेगा 20 किलो गेहू 15 किलो चावल गेहलोत सरकार का बड़ा फैसला राजस्थान रोडवेस कल से 100 नए रूट्स पर चलाएगे बसे दिली में कब खुलेंगे स्कूल और कॉलेज सरकार ने दी ये जानकारी चलिए जानते हैं आप खबरी विस्तार से लेकिन उससे पहले वीडियो पसंदारी हो तो लाइक जरूर कर दें भारत में करोना वाइरस का कहर जारी है देश में कनफर्म केसो का आकड़ा 1,98,706 के पार पहुंच चुका है और 5,598 से जादा लोगों की जान जा चुकी है वही 95,527 ठीक हो चुके हैं दुनिया भर में इस वाइरस से 3,75,208 से जादा लोगों की मौत हो चुकी है वही 62,69,887 कनफर्म केस आ चुके हैं हो सकता है जब आप ये वीडियो देख रहे हो तो ये आकड़ा और बढ़ गया हो भारतिय मौसम विभाग ने अगले 2 घंटे में दिल्ली, हर्याना और उत्रप्रदेश में आंधी और बारिश का अनुमान जता है हर्याना मेरट और दिल्ली के कई स्थानों पर बारिश होने की संभावना है इस दरान कुछ स्थानों पर अगले कुछ घंटों के दरान आज गरच के साथ बारिश और धूल भरी आंधी चलने की संभावना है अनलोक वन में आम आदमी को लगा बड़ा जटका 19 किलोग्राम वाले LPG गैस सिलंडर का दाम बढ़कर 110 रुपे हो गए है दिली में 14.2 किलोग्राम वाले गैस सबसिडी वाले रसोई गैस सिलंडर के केमत बढ़कर 593 रुपे हो गई है जो 581.50 रुपे थी 19 किलोग्राम वाला सिलिंडा 110 रुपे महंगा होकर 1149.50 रुपे में आप तक पहुंचेगा देश के 20 राज्यों में रहने वाले लोग एक राश्ट्र एक राशन कार्ड योजना का लाब उठा सकते हैं वासवान ने कहा कि एक अगस से उत्राखंड नागा लैंड और मनिपूर को जोरने के लिए कदम उठाए जा रहे हैं मंतराले की कोशिश है कि 31 मार्श तक पूरे देश में एक राश्ट्र एक राशन कार्ड लागो हो जाए यह प्रक्रिया पहले ही 17 राजियों केंदर शासित प्रदेशों में पूरी हो चुकी है एक जून से पेट्रोल और डीजल की केमत में 2 रुपे प्रती लीटर की बड़ोतरी हो गई है सुमबार को मुंबई में 1 लीटर पेट्रोल 38.32 रुपे प्रती लीटर पर और 1 लीटर डीजल 68.21 रुपे प्रती लीटर पर मिल रहा है इससे पहले मार्श महीने में राजिसरकान ने पेट्रोल और डीजल दोनों पर 1 रुपे प्रती लीटर वैट बढ़ा दिया था उत्रप्रदेश में COVID-19 महामारी के मद्दे नजर 1 जून से पिली भी जिले की 887 राशन की दुकानों से राशन वित्रन किया जाएगा इसके तहट अंतियो दैकार धारकों को प्रतिकार 20 किलो गेहूं 15 किलो चावल और 1 किलो चना निशुलक दिया जाएगा प्रतम चरण में 1 जून से 11 जून तक राशन वित्रन किया जाएगा अनलॉक वन पॉइंटों के पहले चरण में राजिस्थान रोडवेस अपने संचालन का दायरा बढ़ाने जा रहा है इसके तहट बुधवार से रोडवेस करीब 100 नए मारगों पर बसों का संचालन शुरू करेगा इन रूट्स की बुकिंग भी मंगलवार शाम 4 बजे से शुरू हो जाएगी अगर आप भी अपने रूट बसे चलवाना चाते हैं तो रोडवेस को सुझाओ भेज सकते हैं सुमवार को दिली के मुखे मंतरी अरविंद केजरिवाल ने सभी सीमाए एक हफते के लिए बंद करने का ऐलान किया था हलाकि इस दुरान जरूरी सेवाओं के लिए बॉडर खुले रहेंगे मंगलवार सुबा दिली में जगा जगा जॉगिंग करने वाले देखे गए गाजीपुर में थोकफल और सबजी बजार भी खुला जहां ठीक टाक बीर दिखाई दी इसी बीच दिली गुरुग्राम बॉर्डर पर पुलिस की चेकिंग टाइट रही कोरुना के बढ़ते खत्रे को देखते हुए लॉकडाउन की अवदी 30 जून तक बढ़ा दी गई है यूपी सरकार ने लॉकडाउन 5.2 के लिए गाइडलाइन्स जारी कर दी है अनलॉक वन के लिए जारी की गई एडवाईजरी के मताबिक 1 जून से 30 जून 2020 तक केंदर के अनुसार ही प्रतिबन लागू रहेंगे यूपी में 8 जून से धर्मिक्स्टल, शौपिंग मॉल्स और होटल, रेस्टरॉन भी खोले जा सकेंगे जुलाइम स्कूल और कॉलेज केंदर के निर्देशों के अधार पर खोलना प्रस्तावित है चीन लगतार दुनिया को अपनी हरकतों से हैरानी में डाल रहा है एलियन्स की खोज में लग जाएंगे एक जून से देश में अनलॉक 1.0 की शुरुआत हो गई लेकिन अभी भी कई राज्य ऐसे हैं जिनकी सीमाएं अनलॉक नहीं हुई है महराश्टर तमिलारू पश्चिम बंगाल जैसे कुछ राज अभी भी अपने राज में आवाजाही को शुरू नहीं करने की समर्थन में है जिसके लेकिन्दर सरकार की तरफ से छूट भी दी गई है तो हम कह सकते हैं कि अनलॉक 1.0 नहीं हुआ अभी पूरी तरह अनलॉक आज प्रदान मंत्री नरिंद्र मोदी ने भारती उध्योग परिसंग के सालाना कार्यक्रम को संभोधित किया किसानों को लेकर पियम मोदी ने कहा कि सरकार ने अतिहासिक बदलाव किया है अब किसान कहीं पर भी अपनी फसल बेच सकता है किसान कहीं भी कभी भी अपनी फसलों को अपनी शर्टों पर बेच सकते हैं जमकश्मीर में अवंतिपुरा के तराल के सिमो इलाके में पुलिस और आतंकियों के बीच मुद्भेड चल रही है इस दुरान पुलिस ने एक आतंकी को माल गिरा है पुलिस और सुरक्षाबल इस आपरेशन को अंजाम दे रहे हैं कीर्नी से बाला कोट तक 100 किलोमीटर से अधिक लंबी नियंदरन रेखा पर पाकिस्तानी सेना ने नापाक हरकतों को अंजाम दिया कोरोना संकट की बीच करमचारी भविशे निदी संगटन के ओर से पेंशन भोग्यों के लिए अच्छी खबर है अब इने बड़ी हुई पेंशन मिलेगी एपी एफो ने सोमवार को बताया कि परिवर्तित पेंशन को बहाल करने के लिए कुल 973 करोड रुपे जारी किये गए है इसमें पेंशन के लिए 868 और एरियर के लिए 105 करोड रुपे है देश में 25 मार्स से लॉकडाउन लागू है प्रदान मंदुरी नरेंद्र मोधी ने नीजी कमपनियों से अपील की थी कि लॉकडाउन के दुरान वे किसी करमचारी को नौकरी से ना निकाले और ना ही उनके वेतन में कोटाथी करे रोजगार को लेकर सरकार चिंते थे और इसके मद्दे नजर हर जरूरी कदम उठा रही है भारत के सामने एक और तूफान का खत्रा मंडरा रहा है इस बार ये मभारत के पश्चिमी तड़ पर आएगा यह सिर्फ एक डिप्रेशन यानि दबाव है जो मंगलवार सुबह एक डीप डिप्रेशन यानि भारी दबाव में तबदील हो सकता है और फिर ये एक तूफान की शकर लेगा इस तूफान का नाम है निसर्क नासा ने एक अलर्ट जारी करके बताया है कि करीब आदा किलोमीटर बड़ा एक उलकापिन धर्ती की तरफ तेजी से आ रहा है उस उलकापिन की रफतार करीब 5.2 किलोमीटर प्रती सेकिंड या फिर 11,200 मील प्रती घंटा तक बताई जा रही है नासा के मताविक ये उलकापिन्ड अमेरिका की एमपायर स्टेट बिल्डिंग से भी बड़ा है और 6 जून को धर्ती की कक्षा में दाखिल होने वाला है कुरोना वाइरिस की वज़े से अब चीन से निकलने की तयारी कर रही 600 विदेशी कमपनिया भारत आ सकती है वानिजय मंतरी पियोष्ट गोयल ने कहा कि विदेशी कमपनियों को भारत लाने में राजियों की भूमी का सबसे हम होगी सरकार की कोशिश ऐसी है कि राजियों के बीच विदेशी कमपनियों को भूलाने के लिए आपस में ही प्रतिस परदा हो तीन महीने के बाद होने वाली GST काउंसिल की बैठक में कारोबारियों को रहत देने के लिए बड़ा एलान हो सकता है जनवरी 2020 तक फाइल नहीं के अगर रिटरंस की लेट फीस पर GST काउंसिल की अगली बैठक में चर्च होगी Central Board of Indirect Taxes and Custom की तरफ से ये जानकारी दी गई है तो दोस्तों ये रही आज की खास खबरे तो इसी तरीके से आपके लिए हर सुबाद 6 बजे और शाम 7 बजे ये खबर हम यूही लेकर आते रहेंगे तो इन सारी खबरों के साथ आपको किस खबर के बारे में क्या है कहना क्या है आपकी राये प्लीज शेर करें साथ ही आपने इस वीडियो को पूरा देखा है तो प्लीज अपना नाम कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें ताकि हमें पता चले कि आपने इस वीडियो को पूरा देखा है आपको खबरे अच्छी लग रही हैं आप इन्हें पसंद करें हैं तो प्लीज कमेंट बॉक्स में लिग कर बताएं फिर मिलते हैं कल तब तक के लिए धन्यवाद